Hello students, exercise 4.4 question number 7। देखो क्या कह रहा है आपको क्वेश्चन नंबर 7 यहाँ पर, इफ दिस एग्जिस्ट, और आपको यहाँ पे इसका इनवर्स निकालना है। तो सबसे पहले एग्जिस्ट पता करने के लिए मैं इसका डिटर्मिनेंट निकालता हूँ। देखो डिटर्मिनेंट है ये थ्री इंटू थ्री की मैट्रिक्स, आपको पता है कैसे निकालेंगे, अपन इसको फर्स्ट कॉलम से सॉल्व करेंगे, ठीक है, फर्स्ट कॉलम से। आपको पता है सर ये वाला कौन सा होता है, सर ये ए वन वन होता है, ये वाला कौन सा तो जीरो हो जाएंगे, ये कौन से हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे, तो हम इसको आगे सॉल्व नहीं करेंगे। ये जैसे टू वन होता है, ये थ्री वन होता है, तो जैसे इस पे जाओगे तो सर ये माइनस वन की पावर वन प्लस वन आता है यहाँ पे, फिर मल्टीप्लाई ये डिजिट आती है, फिर डिटरमिनेंट लिखना होता है आपका, किसका लिखना होता है, इसको छोड़ दो, इसको छोड़ दो, तो टू लिखा, जीरो लिखा, फोर लिखा, फाइव लिखा। यहाँ तक समझ में आ गया? हाँ सर आ गया। आगे देखो अगले क्या है, जीरो है, तो अगले सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, जीरो और जीरो ही आएगा आपके पास। ये पॉजिटिव हो गया, फाइव टू ज़ा टेन हो गया, माइनस जीरो हो गया, यानी कि टेन आ गया आपके पास। ठीक है सर, तो ये भी क्या है, इट इज एग्जिस्ट करेगा। यहाँ तक समझ में आया। अब हमें एडजॉइंट निकालना है, तो अब अपन एडजॉइंट निकालने के लिए बढ़ते हैं आगे, एडजॉइंट ऑफ ए। अब एडजॉइंट ऑफ ए कैसे निकालते हैं भैया, सबके आपको क्या करना है, कोफैक्टर निकालना है, ठीक है। जैसे ए वन वन डिजिट है सर, वन है, तो यहाँ पे एम वन वन क्या हो जाएगा, देखो इसको छोड़ दो, इसको छोड़ दो, क्या लिया मैंने टू जीरो फोर फाइव, सॉल्व करो, फाइव टू ज़ा टेन माइनस जीरो यानी कि टेन आ गया। अब मुझे ए वन वन चाहिए, ए वन वन क्या होगा, देखो इन दोनों को सम करो, वन और वन को, इवन नंबर हो रहा है, हाँ सर हो रहा है, तो पॉजिटिव का साइन रहेगा, तो टेन का टेन आ गया। अगला देखो ए वन टू, देखो टू हो गया, एम वन टू कितना आ जाएगा, देखो इसको छोड़ दो, बीच वाले को छोड़ दो, जीरो जीरो फोर फाइव, इसको छोड़ दो और बीच वाले को छोड़ दो, एम वन टू के लिए जीरो जीरो फोर फाइव, इसको करेंगे तो ये भी जीरो ये भी जीरो, तो ये एम वन टू एक तरीके से जीरो आ गया, तो ए वन टू भी क्या आएगा सर, ये सिंपली जीरो आ जाएगा। आगे देखो ए वन थ्री कितना हो जाएगा सर, थ्री हो जाएगा, तो एम वन थ्री कितना हो जाएगा आपके पास, देखो इसको छोड़ दो, लास्ट वाली को भी छोड़ दो, क्या बच गया जीरो जीरो टू जीरो, इनका डिटरमिनेंट निकालो, ये भी जीरो ये भी जीरो, तो सर ये तो डायरेक्टली जीरो हो गया, तो ए वन थ्री भी क्या हो गया आपके पास, जीरो हो गया। आगे देखो ए टू वन, सर ये जीरो है, तो एम टू वन क्या हो जाएगा, देखो ये बीच वाला है ना, ये वाला, इसको छोड़ दो और बीच वाला लाइन को छोड़ दो, क्या बचा आपके पास टू जीरो थ्री और फाइव, फाइव टू ज़ा टेन आ गया डायरेक्टली, तो ए टू वन कितना हो जाएगा आपके पास बताओ सर, ए टू वन भी हमारे पास क्या आ जाएगा, टू और वन क्या है, ऑड नंबर है ना, ऑड नंबर के अंदर माइनस आएगा आपके पास, तो माइनस टेन हो जाएगा। बताओ यहाँ तक समझ में आ गया होगा आई थिंक, ठीक है सर। अगला A two two, sir A two two कितना है, टू है, ये वाला डिजिट है ना, तो एम टू टू कितना आएगा, ये बीच वाला आएगा, ये वाला हटेगा, तो वन जीरो सॉल्व करूंगा इसको कितना आएगा, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव ही आ जाएगा। ए टू टू क्या आएगा, इन दोनों का सम इवन होगा तो पॉजिटिव में ही रहेगा, कोई चेंज नहीं होगा। इसका लास्ट यहीं कर देता हूँ मैं, A two three, A two three कितना आएगा, फोर आएगा। ये है आपके पास ए टू थ्री। तो एम टू थ्री कितना आना है भैया आपके पास, देखो ये वाला है ना एम टू थ्री, ये इसको छोड़ दो, बीच वाला लाइन को छोड़ दो, one zero two zero, one zero two zero, इसको सॉल्व करेंगे जीरो और ये जीरो आ गया एम टू थ्री। तो ए टू थ्री भी क्या आएगा, जीरो आ गया। ठीक है, आगे बढ़ो। अगला आपके पास है ए थ्री वन, सर ये जीरो है तो एम थ्री वन क्या हो जाएगा, देखो इसको छोड़ दो, लास्ट वाली को छोड़ दो, एम थ्री वन के लिए इसको छोड़ दो, इसको छोड़ दो, क्या बच गया टू टू थ्री फोर। इसको सॉल्व करेंगे कितना आएगा, फोर टू ज़ा एट माइनस टू थ्री ज़ा सिक्स, कितना हुआ ये सर, ये टू हो गया। अब आपको पता है थ्री वन का सम, थ्री वन का सम कितना तो फोर होता है, इवन नंबर है, तो ये भी टू ही रहेगा। ये वाली चीज़ आप पहले अपने चैप्टर करें ना, वो वाले फोर पॉइंट थ्री वाले कोफैक्टर वगैरह निकालना, तो उसमें समझाया मैंने डिटेल में, तो यहाँ मैं ज़्यादा टाइम नहीं लगा रहा हूँ। ए थ्री टू देखो कितना है सर, जीरो है, तो एम थ्री टू कितना हो जाएगा, ये हटा दो, ये बीच वाला हटा दो, क्या बचा वन जीरो थ्री फोर, समझे, ये हट गया, ये हट गया थ्री टू के लिए one zero three four, four one ज़ा फोर और ये जीरो। ए थ्री टू का सम करोगे तो ऑड होगा, तो ये माइनस फोर। अगला क्या है A three three, A three three कितना हो गया सर, फाइव हो गया। एम थ्री थ्री कितना हो जाएगा, देखो एम थ्री थ्री का है सर यहाँ है, इसको छोड़ दो, इसको छोड़ दो, क्या बच गया one zero two two, two one ज़ा टू और ये जीरो हुआ, तो एम थ्री थ्री आया। अब मैं ए थ्री थ्री मांग रहा हूँ, थ्री थ्री इवन नंबर हो जाएगा, तो सर ये टू का टू ही रहेगा। बताओ यहाँ तक समझ में आ गया क्या? हाँ सर आ गया। अब आपको क्या लिखना है यहाँ पे भैया, आपको एडजॉइंट ऑफ ए लिखना है। तो मैंने क्या बताया था, एडजॉइंट ऑफ ए के अंदर क्या करते हैं, को फैक्टर इस लाइन के है तो उनको रो की जगह कॉलम में लिखो। तो जैसे कि देखो A one one A one two one three तो टेन जीरो जीरो, तो ये ऐसे लिखेंगे, टेन जीरो जीरो ऐसे लिखेंगे इनको। अगला देखो minus ten five zero, minus ten five zero, three one three two three three, तो ये हो गया टू माइनस फोर टू। बताओ समझ में आ गया क्या? माइनस टेन था ना यार ये, हाँ ये एडजॉइंट आ गया। अब आपको निकालना क्या है भाई, अब हमें सर ये निकालना है ए इनवर्स। तो सर ए इनवर्स का फॉर्मूला होता है वन अपॉन ए डिटर्मिनेंट और एडजॉइंट ऑफ ए। लगा दो फॉर्मूला। ए डिटर्मिनेंट हमने टेन निकाला था शायद, हाँ, तो ये आप वन अपॉन टेन यहाँ पुट करो और यहाँ पे एडजॉइंट में ten zero zero minus ten five zero two minus four two. बताओ समझ में आया कि ये आपका फाइनल आंसर हो गया। क्लियर है यहाँ तक? हाँ सर। तो ये सेवेंथ के अंदर अपने कंप्लीट निकाल लिया है A inverse three into three matrix के लिए। क्लियर है? ओके।